Students welcome back to my YouTube channel SV Study Classes 9335 पर। तो कैसे हो आप सब और कैसे चल रही है आपकी स्टडी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी शानदार स्टडी चल रही होगी। तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम बात करने के लिए आ गए हैं आपके लिए कि class 12th अगर आप Biology में हैं और आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, आप बहुत डरे हुए हैं, तो मैं आज आपको वो ट्रिक बताऊँगा कि आप answer likhne ki tric, आप answer kaise likhen कि आपको 70 में 70 या 60 नंबर मिल जाएँ। मैं आपको आज answer likhne ki tricks दूँगा कि आप इस तरीके के इस ट्रिक्स को फॉलो करें, answer लिख जाएँगे। क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि answer लिखते हैं, वो सोचते हैं कि एक क्वेश्चन हमको छोड़ के नहीं आता है, वो कुछ भी लिख देते हैं, यानी कि कुछ भी। फिजिक्स का क्वेश्चन है, Biology का क्वेश्चन, उसमें मैथ पेल देते हैं, हिंदी पेल देते हैं, राम राम प्रसाद का जीवन परिचय पेल देते हैं, जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय पेल देते हैं। ऐसा नहीं करना, मैं आपको वो बताऊँगा क्या आपको लिखना है। मान लीजिए आपको बना के तो लिखना है, लेकिन आपको लिखना क्या है, ऐसा तो है नहीं राम प्रसाद का जीवन परिचय आ जाएगा उसमें, जयशंकर प्रसाद का आप जीवन परिचय अगर Biology के बारे में कुछ भी पूछा गया तो उसमें आप लिख देंगे। ऐसा तो चलने वाला नहीं, घंटा भी नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन उसमें नंबर मिलेगा जब उसके अकॉर्डिंग आप लिखेंगे तो एक दो नंबर आपको अवश्य मिलेंगे अगर दो नंबर का क्वेश्चन है तो। इसी लिए हम आपको वो बताएँगे कि आपको कौन सी ट्रिक्स फॉलो करनी है कि आप answer अपनी तरफ बना के लिखें, आपको अच्छे से नंबर मिल जाए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आप बोर्ड एग्जाम में जाने से पहले आप क्या करेंगे। मान लीजिए आप बोर्ड एग्जाम हॉल के अंदर पहुँच गए, ठीक है, और आपको एक कॉपी मिलेगी, आपको वहाँ पर बिल्कुल भी एक मिनट, अगर आपके पास एक मिनट है तब भी आपको बैठना नहीं है। आपको क्या करना है, कॉपी में इस तरीके से एक इधर देखिए, इधर लाइन आपको खींच लेनी है ड्रॉ करने लिए अच्छी सी, और आपके पेज के उसी पेज में इधर भी ड्रॉ कर लेनी है, इधर भी कर लेनी है अच्छे से। आपको वहाँ पर अपना टाइम नहीं वेस्ट करना है, यानी कि आपके पास अगर एक सेकेंड भी है वो भी आपको यूज में लेना है, क्योंकि आपको जब क्वेश्चन पेपर मिल जाए कि फिर इतना टाइम आपके पास नहीं बचता है कि आप उसमें लाइन ड्रा करें, अपनी कॉपी भरें। आप क्या करें, आपको पहले भी बता दिया जाता है कि आपको कॉपी भरना है, तो आप अच्छे से कॉपी भर लें, ठीक है। और कॉपी भरने के लिए आप रेडी हो जाएँ कि आपको जैसे ही पेपर मिले आप 15 मिनट में 10 मिनट में पेपर पढ़ के उसको समाप्त कर दें, और फिर आप अपना जो भी आपका कार्य है वो शुरू कर दें, लिखना शुरू कर दें। तो आइए हम मेन टॉपिक पर चलते हैं कि आप answer kaise likhen, answer likhne ki tric। देखिए answer likhne ki tric, देखिए सबसे पहले देखिए कुछ पॉइंट्स हैं, आप इनको अगर लागू करेंगे, इन पॉइंट्स को अगर फॉलो करेंगे तो आप 100% अच्छे नंबर लाएँगे। देखिए सबसे पहले आप क्या करें कि आप प्रश्न को ध्यान से पढ़ें, ऐसा नहीं आप प्रश्न ना पढ़ें और answer likhne की कोशिश करें, ऐसी गलत बात है। आप क्या करें, पहले प्रश्न जो आपको है उसको ध्यान से पढ़ें, उसे एकदम मन से पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, ध्यान से पढ़ें। फिर आप क्या करें, उसमें जो पेपर में दो तरीके के प्रश्न आपको मिल सकते हैं। कितने तरीके से? दो तरीके से। आपको देखिए मैं पेपर दिखा दे रहा हूं, हमारे पास ये पेपर है कि मान लीजिए क्वेश्चन नंबर का खंड है, आप इसे क्या करें, ध्यान से पढ़ें, किसमें क्या पूछ रहा है, लघु बीजाणुधानी गुरु बीजाणुधानी के बीच कोई तीन अंतर स्पष्ट करो। यानी कि हमसे पूछ रहा है लघु बीजाणुधानी गुरु बीजाणुधानी के बीच कोई अंतर तीन स्पष्ट करो। अब हमें इसमें answer kaise लिखना, ऐसा तो है नहीं राम प्रसाद का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ था, जयशंकर प्रसाद का हुआ ही नहीं था, इस तरीके से नहीं करना है आपको। इसमें देखिए, अगर आप इसका आंसर लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे, अभी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, प्रश्न आपको पेपर में दो तरीके के मिलेंगे, दो प्रश्न मिलेंगे, दो तरीके के मिलेंगे। एक जो, जो आपको कुछ तो आते हैं, आपने पढ़ा तो है उसके बारे में, लेकिन आपको याद नहीं है। आपने क्वेश्चन पढ़ा, हाँ, लघु बीजाणुधानी गुरु बीजाणुधानी अंतर कुछ हमने पढ़ा है, ठीक है। फिर और कुछ ऐसे होंगे जो जिनमें आपने कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, मान लीजिए उनके बारे में आपने पढ़ा ही नहीं है। और फिर आपको क्या करना है उसके बाद में, फिर आपको क्या करें, जो आता है उसे पहले लिख लें। मान लीजिए आपने ऐसा क्वेश्चन है जिसे आपने कभी थोड़ा बहुत पढ़ा है, तो उसमें जो चीज़ आपको आती, जो कुछ उसमें ध्यान आ रहा है टूटा फाटा, उसको पहले आप लिख लें। लिखने के बाद उसे लिखकर फिर आप क्या करें, फिर अपनी रामायण फेल दें। रामायण में ऐसा नहीं कि जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय नहीं करना है, आपको उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रामायण क्या पेलनी है। मान लीजिए कि हमारे पास क्वेश्चन है जैव प्रौद्योगिकी कृषि क्षेत्र में क्या उपयोगी है। अब बात सुनिए कि आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, जैव प्रौद्योगिकी हमारी कृषि में उपयोगी है, इसके द्वारा हम विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट आदि को बनाते हैं। आप जो कृषि के बारे में आता है आप उसको लिखेंगे, ऐसा तो नहीं है कुछ भी आप लिख देंगे। आपको कृषि के बारे में जो कुछ भी पता है वो आप लिख दीजिए, आपका चल जाएगा आंसर। यानी कि 3 नंबर का क्वेश्चन है, अगर आप अच्छे से लिख देते हैं, राइटिंग थोड़ी अच्छी, तो 2 नंबर आपको मिल ही जाएंगे। और फिर चौथी और लास्ट बात जो है आपको ध्यान रखनी है, राइटिंग अच्छी लिखें। आप क्या करें, दूर दूर लिखें। बात समझिए, जैसे कि हम लिखते हैं राइटिंग, राइटिंग हमने ये शब्द लिखा, ये आपको अच्छा लग रहा है, और आप लोग क्या करेंगे, वहां पर आप जाएंगे कि हाँ हमें जल्दी से कॉपी भरनी है, ऐसे ही ऐसे घसीटेंगे, घसीटना नहीं है, आपको अच्छा सा लिखना है। आपको बहुत से लोग बताते हैं, मैं मुझे से मेरे टीचर्स ने खुद पहले कहा था कि आप अक्षर को जोड़ के लिखें, जैसे ये है इसके, क्या मेरी राइटिंग आपको ख़राब लग रही है, ऐसा तो है नहीं। आप जोड़ के लिखेंगे घंटा लगेगा, ठीक है। आप अच्छे से, आपको जिस तरीके से प्रैक्टिस आप वैसे लिखें, मैंने कभी भी जोड़ के एक शब्द में नहीं लिख पाया है, ठीक है भाई, चाहे इंग्लिश हो चाहे हिंदी हो, मैंने नहीं लिख पाया। मैंने अक्षर अलग अलग लिखे और राइटिंग भी मेरी कोई इतनी ज़्यादा ख़राब नहीं थी और अच्छे नंबर भी मेरे आए थे, ठीक है। इसीलिए आपको इन सभी जो टिप्स हैं इनको फॉलो करना है और आंसर लिखते समय इन बात को विशेष ध्यान देना है कि आपको जिस टॉपिक जो भी प्रश्न आपको मिलता है, मान लीजिए ये कोई क्वेश्चन है, हम इसी को फिर पारजीनी जन से आप क्या समझते हैं, आप ऐसा तो नहीं कुछ भी लिखें, आप पारजीनी आपको शब्द अच्छा मिल गया, आप इसे जब आंसर लिखें, जैसे मान लीजिए आप आंसर लिख रहे हैं तो इसे कम से कम 2-4 बार उसके नीचे लिख दें, और क्या करें, जो पारजीनी आपने लिखा उसके नीचे अंडरलाइन ब्लैक पेन से अच्छे से अंडरलाइन करते जाएं, ताकि जो अगर आपने कुछ भी लिखा है उस पर टीचर की नज़र ना जाकर सीधे आपके पारजीनी शब्द पर नजर जाए, क्योंकि टीचर के पास एक लिमिटेड समय होता है। ऐसा तो नहीं उसे एक कॉपी आपकी जांचनी है और आपसे पर्सनल दुश्मनी आपकी कॉपी अच्छे से जांचेगा और आपको ही हर शब्द पढ़ेगा, ऐसा तो नहीं। किसी किसी की कॉपी पढ़ता है नहीं, 100% ऐसे मान लीजिए कि 90% जो कॉपी ऐसी होती है जिनको नहीं पढ़ा जाता है। ऐसे टीचर क्या करते हैं, अच्छी राइटिंग देखते हैं और चेक कर देते हैं, क्योंकि यूपी बोर्ड का मसला है बहुत बेकार होता है लगभग, ठीक है। तो इसीलिए आपको क्या करना, अच्छे से समझ कर आंसर देना है, ऐसा नहीं आप कुछ भी रामायण पेल कराएं। और आपको मैं शाम को बताना है आपका पेपर कैसा हुआ, ठीक है स्टूडेंट। जय हिंद, वंदे मातरम।